Hello and welcome to the channel traders. आज हमने ब्रिटानिया और टीसीएस को ट्रेड किया था। इसके पीछे के logic, higher and lower time frame की एनालिसिस, क्यों हमने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले आप लोगों को अपने ग्रुप पर शेयर कर दिया था। सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कशन करेंगे। एंड सेकंड पार्ट होगा हमारा आज के लिए कि एक पैटर्न है, एक पैटर्न है जो कि पैटर्न हमें आपको समझाना है। ओके, सो टीसीएस को देख लेते हैं एक मिनट। सो टीसीएस को देखिए हमने ट्रेड किया था, अभी इसके अंदर हमें बीच में ही निकलना पड़ गया बिकॉज हमारे टारगेट से बहुत पहले, देखिए काफ़ी नीचे आ चुका है, टारगेट से काफ़ी पहले ही हमको निकलना पड़ गया था। सो सेक्टर्स के ऊपर देखेंगे चल के भी आगे की वीडियो में। और दूसरा स्टॉक है हमारा ये ब्रिटानिया का। सो ब्रिटानिया और टीसीएस इन दोनों को ही ट्रेड किया था। ब्रिटानिया को भी लगभग 200 क्वांटिटीज़ के साथ टीसीएस को ट्रेड किया था और ब्रिटानिया को जो ट्रेड किया था उन्होंने 250 क्वांटिटीज़ के साथ लगभग ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। इसका दिन आज का काफ़ी अच्छा था ट्रेड एग्जीक्यूशन के अकॉर्डिंग। sideways market थी, फिर भी हमको हमारे टारगेट्स लगभग अचीव हुए। एक बार हम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं और ओवरऑल अगर हम देखते हैं परफेक्ट, ठीक है। सो ओवरऑल देखें तो एक सेटिस्फाइड ट्रेड था हमारा ये आज का। आगे चल के हम वन बाय वन सभी ट्रेड्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे और टीसीएस को भी देखेंगे और ब्रिटानिया को भी देखेंगे। एक बार अपनी पोजीशन बुक हम लोग देख लेते हैं। सो आज का जो टोटल प्रॉफिट हमारा फोर्टीन थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट है। टीसीएस में हम लोग टू थाउजेंड क्वान्टिटीज़, टू थाउजेंड के प्रॉफिट में ही निकल गए थे, जो अच्छा प्रॉफिट हमको हुआ है ब्रिटानिया के अंदर हुआ है। सो परफेक्ट, एक बार इसको फिर से। सो ओवरऑल प्रॉफिट फोर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट है। फ्राइडे का दिन है, पूरा वीक हम वीकेंड है, इसको एंजॉय करेंगे। एंड वन बाय वन चलिए एक बार हम अपने स्टॉक्स के ऊपर चलते हैं, charts के ऊपर उसका डिस्कशन करते हैं और आगे चल करके हम लोग डिस्कशन करेंगे अपना अ, एक कॉन्सेप्ट है आपको समझाना है, TCS and Britannia. So Britannia को देखते हैं। ब्रिटानिया में आज एक ख़ास चीज़ हुई थी, ख़ास चीज़ इन द सेंस कि प्राइस हाइज और लोस के अकॉर्डिंग हमने आज इसको ट्रेड किया था। आगे का जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जिस कॉन्सेप्ट को हम समझाने की, डिस्कशन करने की, शेयर करने की बात कर रहे हैं, काफ़ी ईजी है, ईजी टू यूज़ है। अगर हम इसको परफेक्टली अपने ट्रेडिंग सेटअप में इन्वॉल्व कर लेते हैं, उसको प्लस कर लेते हैं, तो हमारा ट्रेडिंग का जो सिस्टम है ये और भी ज़्यादा मजबूत हो सकता है। सो पूरी तरह से मेरी कोशिश रहती है कि जब हम ट्रेड करते हैं तो उसका क्या एक्सपीरियंस होता है, ये पूरा का पूरा एक्सपीरियंस हम आपके साथ शेयर करें। किस तरह से आपकी ट्रेडिंग को और आसान किया जा सकता है, ये मेरा प्रयास रहता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है सो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, बिकॉज ये सारी चीज़ें जो कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दे रहे हैं, एक भी पैसा हम इस चीज़ का आपसे नहीं ले रहे हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी चीज़ें हम फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं आपको। सो इतना हमारा हक बनता है कि हम आपसे एक लाइक की उम्मीद कर सकते हैं। <laughs> सो अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, जिससे कि हमें भी थोड़ा सा अप्रिसिएशन मिलता है आप लोगों की तरफ से, ताकि हम अगली वीडियो में और भी ज़्यादा मेहनत कर सकें। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। ब्रिटानिया में देखिए क्या हुआ था।
Higher time frame and lower time frame दोनों को ही एक बार हम देखेंगे। जैसे कि प्रीवियस यहाँ पर कहीं हमने ब्रिटानिया को भी ट्रेड किया था, उसके अप साइड में ब्रिटानिया को दो तीन बार हमने ट्रेड किया है, जब भी हमको अपॉर्चुनिटी मिली, अच्छा मोमेंटम भी देता है ब्रिटानिया। सो ये कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे, ये वाले पॉइंट्स। एक्चुअली ग्रीन वाली ये जो कैंडल हमारी बनी है, प्राइस में क्या होना चाहिए था, इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया था। परफेक्ट, इस चीज़ को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया और प्राइस ने डाउन साइड की तरफ एक रेंज ड्रॉ की थी अपनी। सो इस रेंज के अकॉर्डिंग प्राइस को जो कि लगातार नीचे की तरफ गिरता चला जा रहा था, यहाँ से ये अप साइड की तरफ चला गया। और इसके बाद से क्या किया, अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है तो अपनी इन्हीं रेंजेस को ब्रेक करके प्राइस अप साइड की तरफ जा सकता है ना, क्योंकि यहाँ पर जो बायर्स इन्वॉल्व हुए हैं ब्रिटानिया के अंदर उनमें वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा था। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा था। प्रीवियस जितनी भी हमारे सेलर्स की वॉल्यूम्स थी, बेयरिश वॉल्यूम्स जितनी भी थी, उनका सभी ब्रेकआउट हुआ था, उन सभी वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट हुआ था। यहाँ से क्या उम्मीद हम लगा सकते थे कि प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ जा सकता है अगर इन रेंजेस को प्राइस अप साइड की तरफ ब्रेक कर ब्रेक कर देता है। बट प्राइस ने बिल्कुल भी ब्रेकआउट नहीं किया। इस ग्रीन वाली कैंडल ने जब फॉर्मेशन अपनी बनाई थी सिक्स अक्टूबर को, उसके बाद से सेवन्थ अक्टूबर से प्राइसेस ने रेजिस्टेंस ब्रेक करने बंद कर दिए पूरी तरह से। हम यहाँ पर देखेंगे सेवन्थ अक्टूबर को चलिए और सेवन्थ अक्टूबर को काफ़ी आराम से ध्यान से सुनिएगा इस चीज़ को। सेवन्थ अक्टूबर को प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस ब्रेक करने बंद कर दिए थे, यानी कि ये लगातार मार्केट डाउन साइड की तरफ गिरी थी। ओके, सेवन्थ अक्टूबर देखिए नाइन फिफ्टीन की कैंडल, नाइन फिफ्टीन के बाद से एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुआ है। यहाँ से देखिए एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुआ और प्राइस ने सीधे डाउन साइड की तरफ आ गया। प्राइस सीधे डाउन साइड की तरफ आया, एक हाई लगाया, उसके बाद में सीधे अपना लो ब्रेक कर दिया। तो क्या सिंपली हमें देखने से लग रहा है कि सेवन्थ को मार्केट ने एक बेयरिश कैंडल फॉर्म की थी, यानी कि अपने सपोर्ट्स ब्रेक किए, तो रेजिस्टेंस पूरी तरह से प्रोटेक्ट कर ले गई थी मार्केट। उसके बाद भी देखिए डाउन साइड की तरफ ही मार्केट आई, अपने रेजिस्टेंस को इसने पूरी तरह से प्रोटेक्ट किया है। सिंपल सी चीज़ है। अब हम जाते हैं हायर टाइम फ्रेम पर। यहाँ एक बार इसको हम कैंडल स्टिक में एक बार समझने की कोशिश करते हैं ड्राइंग्स में। एक ग्रीन कैंडल है, अब इस ग्रीन कैंडल के लो पर देखिए एक रेड कैंडल फॉर्म होती है। ओके, अब इस रेड कैंडल से क्या होता है कि मार्केट ये वाली जो रेड कैंडल फॉर्म हो रही है, यहाँ पर एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुए, यानी कि मार्केट ने अपने स्विंग्स को ब्रेक नहीं किया।
अगेन क्या होता है कि अगर मार्केट को ये डाउन मोमेंटम कंटिन्यू करना है, जो कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हुआ था, डाउन मोमेंटम कंटिन्यू करना है, तो मार्केट क्या करेगी, फिर से कल यानी कि इस दिन जितने भी प्राइस एक्शंस हुए हैं उन्हीं को फॉलो कर सकती है आगे की तरफ। सो, आज मार्केट ने क्या किया कि ये सीधे डाउन साइड की तरफ गिरने लग गई और अपर रेंज में एक रेजिस्टेंस पॉइंट जो कि हायर टाइम फ्रेम पर हमने ड्रॉ करके रखा था, मार्केट एग्जैक्ट उसी पॉइंट से डाउन साइड की तरफ गिर गई। ये रेजिस्टेंस पॉइंट हमने मॉर्निंग में ही आपको शेयर कर दिया था TELEGRAM CHANNEL पर। वहीं से मार्केट डाउन साइड की तरफ आई है और हमने जो अपनी एंट्री ली है एग्जैक्ट कोशिश की है कि प्राइजेस में जहां से रिजेक्शंस स्टार्ट हुए हैं हम वहां से अपनी एंट्री करें। स्टॉप लॉस छोटा आएगा और टारगेट्स हमको बड़े मिल जाएंगे। सो ब्रिटानिया में अगर आप लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के देखोगे तो यहाँ पर सात को क्या हुआ है कि मार्केट अपने लोज लगाए हैं। यहाँ पर देखिए 325 तक काफ़ी ज़्यादा मार्केट हमने लोज लगाए थे और उसके बाद एक रेजिस्टेंस पर मार्केट रुक गई थी। अब अगर हम ये रेजिस्टेंस मार्क कर देंगे, कैंडल्स में ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा, अगर ये रेजिस्टेंस हम मार्क कर दें तो देखिए यहाँ पर इस रेंज को मार्केट बिल्कुल भी ब्रेक नहीं कर पा रही है और इसने आज भी इस रेंज को ब्रेक नहीं किया और कल जो मार्केट क्लोज हुई थी हमारे सेम रेजिस्टेंस पॉइंट पर क्लोज हुई थी। यहाँ पर देखिए, है ना। अब ये वाली जो रेंज है, ये वाला जो पॉइंट है, हमको अगर एक भी कंफर्मेशन अपनी इस रेंज के नीचे मिल जाती है प्राइस को शॉर्ट करने के लिए तो हम यहाँ पर शॉर्ट कर कर सकते हैं। सो देखिए प्राइस स्टार्ट होता है, स्टार्ट होने के बाद डाउन साइड की तरफ गिर गया और अप साइड की तरफ अब अगर इसको निकलना है तो अपने ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करके निकल जाएगी। बट यहाँ पर जो प्राइस एक्शंस बन रहे थे, वॉल्यूम्स के जो कंफर्मेशंस हमको मिले थे यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम्स पर, सो उन्होंने काफ़ी हमारी मदद की यहाँ पर एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। बिकॉज देखिए कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ तो जा रहा है, प्राइस आपका अप साइड की तरफ तो जा रहा है, बट वॉल्यूम्स गिर रही हैं, है ना। प्राइस आपका अप साइड की तरफ तो जा रहा है बट वॉल्यूम्स गिर रही हैं, सेलर्स कमज़ोर नजर आए हमको। सो इस वजह से हमने क्या किया, जस्ट स्विंग हाई, ये वाला जो हमारा प्रीवियस हाई था हमने इसके ऊपर अपना एसएल काउंट किया और यही हमारा कल का रेजिस्टेंस पॉइंट भी था। सो इन्हीं रेजिस्टेंस को देखते हुए हमने ब्रिटानिया को ट्रेड किया था और डाउन साइड की तरफ अब ये गिर तो काफ़ी गया है, बट प्रीवियस डे में देखेंगे तो ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं, प्रीवियस टू प्रीवियस डेज के ये अपने सपोर्ट पॉइंट है जहां पर हमने अपने टारगेट्स बुक करने की कोशिश की। हालांकि प्राइस गया उसके नीचे तक है, हम चाहते तो यहाँ पर भी बुक कर सकते थे बट हम बुक नहीं कर पाए। सडन एक मूव अप साइड की तरफ आ गया, तो जैसे प्राइस इस रेंज से टकराई हम यहाँ से बाहर निकल गए।
हम चाहते तो इसमें दो या तीन थ्री थाउजेंड रुपीज़ का हमारा प्रॉफिट और भी बन सकता था, वेट कर रहे थे, बट ये जो सडन मूव आया ना तीन कैंडल्स का, सो ये लास्ट मूव था। अब इस, अब इसके बाद भी अगर हम बने रहते तो, अ, समझदारी नहीं होती है। सो ब्रिटानिया का ये ट्रेड और सिंपल ट्रेड था, है ना। सो ओवरऑल ब्रिटानिया के अंदर जो हमको प्रॉफिट, अ, आज के दिन हुआ था बारह हज़ार दो सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट लगभग लगभग हुआ था। तो ये ब्रिटानिया का ट्रेड था और टीसीएस को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर हमने मॉर्निंग में जो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था बिल्कुल भी नहीं चला, बिल्कुल भी नहीं चला कि इन द सेंस, अ, मतलब ये है कि जो हमारे टारगेट्स इसके अंदर हमने लगा करके रखे थे वो टारगेट हमारे थे फोर थाउजेंड रुपीज़ के। रेजिस्टेंस, अ, अपने जो स्विंग्स को ब्रेक, अभी इन स्विंग्स के ऊपर ही डिस्कशन हम लोग करेंगे। जो Zig Zag Pattern होता है, बी सी डी पैटर्न वगैरह जिसको बोलते हैं, वन टू थ्री पैटर्न भी बहुत लोग बोलते हैं, इलियट वेव्स बोलते हैं, वेव्स भी बोला जाता है इनको, इन्हीं के ऊपर डिस्कशन करेंगे आज का। प्राइस देखिए अप साइड की तरफ गया और यहीं से ये ऊपर की तरफ जाने लगा। बस थ्री, अ, नाइन नाइन ज़ीरो इसके नीचे से ही प्राइस हमारा टर्न हो गया। हायर टाइम फ्रेम पर भी इसकी एक कैंडल थी, अगर उस कैंडल को हम देखेंगे तो सेम लेवल से प्राइस हमारा टर्न हो गया। बट इसके जो टारगेट्स हमें दे रखे थे वो फोर थाउजेंड रुपीज़ के थे, बिकॉज ये एक राउंड फिगर है, राउंड नंबर है। सो मेरी उम्मीद थी कि प्राइस यहाँ तक आएगा, बट बिल्कुल भी प्राइस यहाँ तक नहीं आया और सीधे गिर गया। <laughs> तो इसके अंदर जब ये इतना ज़्यादा गिर रहा था तो उस वक्त आईटी सेक्टर भी हमारा गिर रहा था, जिस वजह से हमने इसके अंदर चुपचाप टू थाउजेंड रुपीज़ बुक किया। और अगर बुक, बुक नहीं भी करते तो अच्छी बात नहीं थी ये, बिकॉज हम ये देख रहे हैं कि आईटी सेक्टर भी गिर रहा है हमारा और निफ्टी के अंदर से भी हमें कंफर्मेशंस नहीं मिल रही हैं। सेम टाइम पर जब आप निफ्टी को देखोगे तो भी गिर रहे हैं। आप बारह बजे के आसपास निफ्टी का चार्ट देखिए, रिलायंस तो आज खूब ही चला है, निफ्टी सेम टाइम पर अगर हमें इंडेक्स से या निफ्टी से भी कुछ कंफर्मेशंस मिलती हैं तो एक अच्छा, अ, अपॉर्चुनिटी होती है ये प्राइस एक्शंस को समझ लेने की। देखिए बारह बजे से, अ, बारह बजे की जो कैंडल्स हैं उसके बाद प्राइस देखिए सीधे डाउन साइड की तरफ गिरने लग गया था। ये वाली कैंडल्स देखिए बिल्कुल इसने लोज लगाए थे। ये रेंजेस भी हम ड्रॉ करके आपको TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर देते हैं। आई थिंक इससे आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिलती होगी। ओके, सो यहाँ से देखिए प्राइस जब डाउन साइड की तरफ गिरने लगा था, बस हमारा इंडिकेशन था कि हम यहाँ से बाहर निकल सकते हैं। सो टीसीएस से हम तुरंत एग्जिट हो गए और टीसीएस का जो अपना प्रॉफिट था वो टू थाउजेंड रुपीज़ का था। सो <laughs> यही अपना ओवरऑल आज का Trade Analysis थी। सो अपनी इस एनालिसिस को हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं और अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है। आई थिंक आपको समझना चाहिए इसे। सो थैंक यू और आगे की तरफ बढ़ते हैं। मे बी वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, बट जब हम एक्सप्लेन करते हैं तो कोशिश करते हैं कि पॉइंट टू पॉइंट जितनी भी चीज़ हम मार्केट में एक्सपीरियंस करते हैं, एक एक पॉइंट आपके साथ उसको शेयर करें बिल्कुल ईमानदारी के साथ। ओके, सो वीडियो इस वजह से थोड़ा सा लंबा हो जाता है, उसके लिए सॉरी। सो थैंक यू और आगे की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए, ये जो कॉन्सेप्ट है इसको बहुत से टेक्निकल एनालिसिस की लैंग्वेज लैंग्वेज में काफ़ी सारे वर्ड दिए गए हैं, काफ़ी सारे, जैसे कि आप इसको एलियट वेव्स भी बोल सकते हो, वेव्स भी बोल सकते हो, आप इसको A B C D pattern बोल सकते हो, आप इसको वन टू थ्री पैटर्न बोल सकते हो। हम लोग जो इसको डिनोट करते हैं हम इसको Zig Zag Pattern भी बोल सक-, बोलते हैं। किस नाम से हम इसको डिनोट कर रहे हैं इंपॉर्टेंट नहीं है, वो कॉन्सेप्ट क्या है ये इंपॉर्टेंट है। ओके, तो नाम से कंफ्यूज मत होइएगा। एक्चुअली होता क्या है कि प्राइस किसी एक रेंज से जैसे डाउन साइड की तरफ गिर रही है या फिर अप साइड की तरफ जा रही है, किसी भी एक रेंज से, मान लीजिए प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर, ओके, सो ये गिरा डाउन साइड की तरफ और यहीं से उठ करके अपर रेंज पकड़ी इसने, डाउन फिर ऊपर, डाउन साइड फिर up side, down side, up side, down, up. So अब हमें देखना क्या होता है इसके अंदर, बेसिक चीज़ें हैं, बहुत बेसिक चीज़ें हैं। लाइक कि अगर हम देखें मार्केट में ये जो स्विंग्स लगाए, मार्केट ने ये वाली जो स्विंग लगाए हैं ना, अब जैसे मार्केट डाउन साइड की तरफ गिर रही है हमारी, अब जिस रेंज से ये मार्केट उठ करके अप साइड की तरफ गई है, विदाउट रीज़न तो कुछ होगा नहीं, विदाउट रीज़न तो नहीं हो सकता। अब अगर मार्केट हमारी अप से डाउन साइड की तरफ गई है, यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ सपोर्ट पॉइंट्स होंगे जिनकी मदद से प्राइस अप साइड की तरफ गया है, या फिर यहाँ से एक स्विंग लगा करके मार्केट जो डाउन साइड की तरफ आई है, बेवजह तो आई नहीं होगी, विदाउट, विदाउट रीज़न तो आई नहीं होगी। सो यहाँ पर इसको कहीं ना कहीं एक रिजेक्शन मिला या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे जहाँ से इनको रिजेक्शंस मिला, जिसकी वजह से प्राइस डाउन साइड की तरफ गिर गया। हमें इन पॉइंट्स को, इन रेंजेस को पॉइंट आउट करना है, इन रेंजेस को ढूंढना है, और इसी को बोलते हैं Zig Zag Pattern या फिर A B C D pattern. इसकी खास बात क्या होती है कि आपको एक, अ, सपोर्ट या फिर एक रेजिस्टेंस लेवल ये प्रोवाइड करते हैं। अब इन सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल्स को आपको देखना होगा। हाई लगता है, low, highs, lows, high, low, high, lows, इस तरह से मार्केट आपकी मान लीजिए चल रही है। अब देखिए हमें करना क्या है कि जैसे हमने आपको बताया कि ये वाले जो पॉइंट्स हैं हमें इन पॉइंट्स को पॉइंट आउट कर लेना है। ये जितने भी आप डॉट्स देख रहे हैं ना, हमें इन्हें पॉइंट आउट कर लेना है। अब इनकी मदद से आप क्या करोगे कि जहाँ पर भी आपको एक्सपेक्टेड है उन रेंजेस को आप मार्क कर लो। लाइक ये वाली रेंज, यहाँ से हाई जो हमारा लगा मान लीजिए ये आपका एक हाई लगा है, हम इन हाइस को मार्क कर लेंगे। यहाँ से इन हाइस को मार्क कर लेंगे। इसमें वॉल्यूम्स के भी काफ़ी सारे कंफर्मेशंस होते हैं, वॉल्यूम्स की भी डिमांड हमें इन्फॉर्मेशंस में पड़ती है, बट वॉल्यूम्स को हम डिस्कशन, अ, यहाँ पर नहीं करेंगे बिकॉज समय की कुछ कमी होती, सो उसको ध्यान में रखते हुए ही हम आगे की तरफ बढ़ेंगे। अब देखिए जब हम अपने इन हाइस को मार्क करते हैं तो क्या होता है, ये पॉइंट्स हमको एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस या फिर एक एक्सपेक्टेड सपोर्ट पॉइंट प्रोवाइड करते हैं। ये वाले पॉइंट्स, ये वाले पॉइंट्स अभी इनको चलेंगे और charts के ऊपर बहुत अच्छी तरह से समझेंगे। ओके, ये वाले पॉइंट मार्केट इतने क्लियर कट वे में नहीं चलेगी, बट अगर आप जिगजैग पैटर्न्स को सीख लेते हो तो क्या है कि जब आप इन जिगजैग्स को ड्रॉ करोगे तो मार्केट आपको इतनी ही क्लियर कट नज़र आएगी और जितनी इजी आपको मार्केट लगेगी, जितना जितनी साफ़ सुथरा आपका चार्ट होगा, जितना क्लियर आपका चार्ट होगा, उतना ही ईजी ट्रेड आपके लिए बनेगा और उतना ही ईजी ट्रेड आप कर पाओगे। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं बना देना है, सिर्फ कड़ी से कड़ी जोड़ते जाना है। जैसे एक चैन होती है ना, कड़ी से कड़ी जुड़ती है, यहाँ पर क्या है, हमें कैंडल से कैंडल जोड़नी है। अब इस एक पॉइंट पर मान लीजिए किसी एक कैंडल का हाई या लो होगा, उसी को हमने मार्क किया है। यहाँ पर भी किसी एक कैंडल का हाई लो होगा, यहाँ पर भी किसी एक कैंडल का हाई या लो ही होगा। जो हमें मार्क करना है वो हाई या लो ही मार्क करना है, हम उसका ओपन या क्लोज मार्क नहीं करेंगे, हाई या लो ही मार्क करेंगे। सो इस चीज़ को अभी हम लोग चार्ट पर देखते हैं चल के। कोशिश कीजिएगा कोई भी चार्ट, मान लीजिए हमने जैसे ब्रिटानिया को ट्रेड किया या टीसीएस, इसके अलावा हम कोई और चार्ट ले लेते हैं, रैंडमली कोई भी चार्ट उठा लेते हैं, Reliance, Reliance bank Nifty, Adani, HDFC bank, चलिए HDFC bank को ले लेते हैं। ओके, टाइम फ्रेम कोशिश कीजिएगा वन आवर का लगा लीजिए आप, है ना, वन आवर का आप टाइम फ्रेम। वॉल्यूम्स को हाइड करेंगे। अब ये देखिए कि ये वाले जो पॉइंट्स हैं जहाँ पर मार्केट ने लो लगाया है, होने वाला क्या है हम नहीं पता लगा सकते, लेकिन जो चीज़ हो चुकी है हम उसको तो रीड कर ही सकते हैं, और अगर हम उसको सही से रीड कर लें तो आगे क्या होने वाला है इसकी कुछ कुछ सही हमको डायरेक्शन मिल जाता है, कुछ कुछ एक्सपेक्टेशन हो जाती है। ये जस्ट प्रिडिक्शन है। अब देखिए मान लीजिए ये एक लो लगा, लो के बाद में एक ये हाई लगा, डायरेक्ट हाई, हाई के बाद में ये अपना एक लो पॉइंट है, लो के बाद में ये हाई, अगेन ये low, high, low, high, low, high, low, high, low, high, और इसको हम छोड़ देंगे। ये जो रेंज आज बनी है इनको हम छोड़ देंगे। अब ये जिगजैग पैटर्न हमने अपना ड्रॉ कर लिया इसके ऊपर। इसके बाद में आप यहाँ पर एक हाई लगाइए, जो आपको हाई पॉइंट्स लग रहे हैं ना, आप यहाँ पर हाई लगाइए अपना। आपके जो लोज लग रहे हैं कुछ इसे पॉइंट पर लग रहे हैं। सिंपली आपने यहाँ पर कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ इन पॉइंट्स को पॉइंट आउट कर लिया आपने। ये जो डॉट्स दिख रहे हैं ना, जितने भी डॉट्स आपको दिख रहे हैं, यही इंपॉर्टेंट है। इन डॉट्स को रीड करना है बस। डॉटेड्स को अब मान लीजिए कि ये वाले जो लो पॉइंट्स हैं, लो है या फिर ये हाई हो गया, आपने इन हाइस को मार्क कर लिया। अब इन बिटवीन हम देखेंगे कि और कौन-कौन से मेरे सपोर्ट्स हो सकते हैं। लाइक इनको मान सकते हैं सपोर्ट, क्योंकि यहाँ पर भी प्राइस ने एक स्विंग हाई लगाया। ये वाली जो रेंज है यहाँ पर भी मार्केट ने अपना एक स्विंग हाई लगाया। ये वाला पॉइंट इसको भी हम मार्क कर सकते हैं, यहाँ पर भी मार्केट ने एक स्विंग लगाया।
अब हमको काफ़ी हद तक कई सारे सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट्स मिल चुके हैं। हम इन रेंजेस को कर देंगे डिलीट। अच्छा, इनको डिलीट कर दिया। अब इन रेंजेस के पास से आपको काम किस तरह से करना है ये आपको देखना होगा। आपके जो भी एंट्रीज़ के, स्टॉप लॉसेस के जो कंफर्मेशंस हैं, जो पॉइंट्स हैं, आपको उन्हें लगाना है, उनके अकॉर्डिंग ही आपको काम करना है। जस्ट ऐसा नहीं है कि इन मार्किंग्स के पास में आपका स्टॉक आया और आपने उसको ट्रेड कर दिया, ऐसा नहीं करना है। आपको कंफर्म करना है। अगर आप शॉर्ट करना चाहते हो तो वहाँ पर देखिए कि कुछ बियरिश फॉर्मेशंस फॉर्म हो रही हैं, पिन बार बन रही है, या फिर ट्रेडिंग एंट्रीज के ऊपर एक वीडियो हमने पोस्ट किया था अपना, आप उनको देख सकते हो। काफ़ी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी आपको उस वीडियो से। तीन पैटर्न हमने आपको बताए जिनको देख करके आप एंट्री ले सकते हो, एंट्री देख सकते हो अपनी। इन फॉर्मेशंस का आपको यूज़ करना। ये वाली जो रेंजेस हैं आपको, अब मान लीजिए कि आपका H D F C bank को अगर हम फाइव मिनट्स पर देखते हैं अपनी रेंजेस के पास में, तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और ये वाला जो पॉइंट है, आने वाले समय में क्या हो सकता है कि ये अपने लिए एक रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, सपोर्ट, ये वाला पॉइंट अपने लिए एक सपोर्ट, सपोर्ट, या फिर अपर रेंज हमारे लिए एक रेजिस्टेंस बन सकती है। सो इस तरह से हम इन रेंजेस का काम करेंगे। इसी तरह से हमें जिगजैग्स को देखना है और उन्हें ड्रॉ करना है। ट्रेड करने के लिए हमने आपको बताया कि पैटर्न्स को देखना होगा, हमें इन फॉर्मेशंस के पास में अपने प्राइजेस को देखना है, प्राइस को रीड करना है, उसको देखने की, समझने की कोशिश करनी है। ओके, इसकी और भी आगे काफ़ी एडवांस्ड एनालिसिस होती है जो कि क्लास में हम अपने जितने भी मेंबर्स होते हैं उनको एक एक करके समझाते हैं, बताते हैं। और भी ज़्यादा इसमें वॉल्यूम्स की क्या कंफर्मेशन कंफर्मेशंस होती हैं, ये सारी चीज़ें बताते हैं। बट क्या है कि शुरुआत अगर आप कर रहे हो तो इन फॉर्मेशन से, इन लाइन्स से, जो जिगजैग पैटर्न हम आपको बता रहे हैं, इनसे आपको बहुत मदद मिलेगी। एक स्टेप अपना जमाने में, फर्स्ट स्टेप रखने में Price Action की फील्ड में बहुत मदद आपको इससे मिलेगी। जितने भी वीडियोस हम अपलोड करते हैं सभी में कुछ ना कुछ आपको ऐसा मिलेगा कि जिसको आप अपनी ट्रेड के अंदर अगर ऐड कर लेते हो तो काफ़ी ज़्यादा आपको मदद मिलेगी और ये आपकी एक ट्रेड की जर्नी स्टार्ट हो सकती है एक Price Action trader के तौर पर, ना कि indicator based trader. Okay, so इन जितनी भी जितने भी फॉर्मेशंस हमने आपको अभी तक बताई, इंक्लूडिंग Zig Zag पैटर्न, आप इसको प्रैक्टिस करो, बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प करेगी और बहुत सारे ट्रेडर्स की हेल्प लेते हैं, बहुत सारे ट्रेडर्स का यूज़ करते हैं। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है और आपको एक एक्सपेक्टेड हाइज और लोज मिल जाते हैं। ये देखिए, एक्सपेक्टेड हाइज और लोज आपको ये Zig Zag पैटर्न्स देते हैं। बस क्या है कि थोड़े दिन इसकी प्रैक्टिस करनी होगी, एक सही वे में प्रैक्टिस करनी होगी। अगर ये लेवल्स आपको ड्रॉ करने आ गए तो बहुत सारी आपकी समस्याएं सॉल्व हो जाती हैं। ओके, कोई भी अगर आपको कुछ डाउट है, कुछ क्वेश्चंस हैं, अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो, ज़रूर से ज़रूर हम उसका रिप्लाई करेंगे आपको। ओके, सो आज का ट्रेड और ये कॉन्सेप्ट I think आपको अच्छा लगा होगा। Okay, so thank you, good bye and अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। देखते हैं अगर हमें कोई हमें कोई अच्छा ट्रेड मिलता है तो हम उसको ज़रूर आपके साथ शेयर करेंगे। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.